कारों और बाइकों की दुनिया की ताजा तरीन खबरों के लिए सबस्क्राइब बटन दमाएं और हम से जुड़े रहें टाटा जन्वरी में हैरियर को लॉंच करने जा रही है और इसकी पुष्टी हो चुकी है कि इस SUV की कीमत 16 से 21 लाक रुपे के बीच होगी हैरियर की सबसे बड़िया चीज इसका डिजाइन है है और इसका आकरशक डिजाइन पहले ही दिलों को जीच चुका है बिल्कुल नई तरह के हेड लैंप्स और दिन में जगने वाली लाइट्स उबरे हुए वील आर्ट्स और पीछे लगे LED लैंप्स एक दम अलग दिखते हैं क्वालिटी के हिसाब से इसमें टाटा के अब तक के बहतरीन इंटिरियर्स हैं लेकिन नेक्सन के डैशबोर्ट से समानता काफी साफ दिखती है हैरियर में हाई रेजलोशन डिस्प्ले और एम्प्लिफायर वाले 9 JBL स्पीकर्स के साथ एक फ्लोटिंग आइलेंड टच स्क्रीन इंफोटेन्मेंट सिस्टम है अभी के लिए हैरियर को सिर्फ 5 सीट कांफिकरेशन में पेश किया गया है जिसमें बड़ी अराम दैक सीटें और 425 लीटर बूट स्पेस है की फीचर्स में पुश बटन स्टार्ट, टिल्ट और टेलिस्कोपिक स्टीरिंग वील, क्रूज कंट्रोल, रेंज सेंसिंग वाइपर, आर्थ तरह एड़्जेस्ट होने वाली ड्राइबर सीट और कूल स्टोरेज बोक्स वगरा शामिल है हैरियर, Land Rover Discovery Sport के L550 प्लैटफॉर्म पर आधारित है, पर इसमें JLR का 240 होर्स पावर वाला 2 लीटर इंजिनियम इंजिन नहीं मिलता है लागत को कम रखने के लिए, टाटा ने फियट से लिया गया 2 लीटर क्रायो टेक डीजल इंजिन लगाने का फैसला किया है जो सिर्फ 140 होर्स पावर की ताकत पैदा करता है हैरियर की सबसे बड़ी राइवल, जीब कमपास में ऐसा ही 2 लीटर मल्टी जेट डीजल इंजिन लगा है पर वो 171 होर्स पावर की ताकत पैदा करता है जो परफॉर्मेंस के मामले में इसे टाटा हैरियर से काफी बहतर बनाता है टाटा हैरियर को शुरुवात में केवल 6-speed manual transmission वाले डीजल वेरियंट में ही पेश किया जाएगा ये एक बड़ी कमजोरी है क्योंकि जादतर competitors पहले ही manual और automatic दोनों options के साथ डीजल और petrol engine पेश करते हैं हैरियर का platform एक सक्षम off-roader वाला ही है पर दुख की बात है कि इसे सिर्फ two-wheel drive में पेश किया जाएगा हालांकि इसमें सामान्य, गीले और उबडखाबड रास्तों के लिए तीन टेरन response मोड है लेकिन four-wheel drive की कमी से इसकी off-road capabilities काफी सीमित हो जाती है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और Tata Harrier की आने वाली updates और comparisons के लिए हमसे जुड़े रहें